पॉर्नोग्राफी ये एक स्रिव मानसिक समस्या नहीं है ये एक चरित्र का समस्या आर्थिक समस्या और शारिरिक समस्या भी है हलो दोस्तों मैं गिरिश आपका स्वागत कलता हूँ एको जीवन के लिए सनातन सत्यमे अज पॉर्नोग्राफी पे डिस्कुशन करने में लोग बहुत ही शर्माते हैं चल्चा करने पे कत्राते हैं कुछ लोग तो इसको एक अलगी नज़रिये से देखते हैं नज़ाने क्यों लोग इसको गंबीरता से लेते नहीं है कि इसके बार में सीखना, सोचना, समझना बहुत ही जरूरी है अगर हम नहीं सीखेंगे, नहीं जानेंगे, नहीं समझेंगे तो इसके बहुत ही गंबीर और अन्यदिक असर हो सकते हैं तो आईए हम ऐसे ही कुछ बातों के उपर इन से रिलेटेड, पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कुछ बातों के उपर आज हम चल्चा करते हैं और चल्चा करने के लिए आज हमारे बीच है जीयो वर्गिस तो बिना समय को नश्ट करते हुए सीधा हम सवाल के और बढ़ते हैं सर बहुत सरे लोग इस पोर्नोग्राफी शब्द से ऐसे दूर भागते हैं कोई इसके बारे में खुल कर चल्चा नहीं करना चाहता सबसे पहले तो गिरिश में आपको दाद देना चाहता हूँ कि आपने इस टॉपिक को उठाया जब बहुत सारे लोग इसके विशे में छुप छुप कर परदे के पीछे रहकर बात करते हैं तो इसको खुले में लाकर इसके उपर एक चर्चा करना मैं समझता हूँ कि बहुत इमत की बात है लेकिन ये बहुत जरूरी बात भी है क्योंकि जिस तादाग में पॉर्नोग्रफी हमारे समाज पर या मनुश्य जाती के उपर अपने पकड़ को जमा रहा है उसको ध्यान में पर ऑपर खुल्हे में चर्चा करना बहुत ही जरूरी हो चुका है अब आपके सवाल के और आता हूँ कि पॉर्नोग्रफी यानि क्या यह जो शब्द है यह दो शब्दों का संधिय पॉर्निया और ग्राफी ऑड़inkर जो शब्द है ग्रीक शब्द है जिसका अर्थ है प्रोस्टिटूशन या वैश्या वृत्ती और ग्राफी यानि आप समझ सकते हो रेकॉर्ड बनाना या कोई भी चीज को उसका एक उसको स्थापित करना उसको चापना या उसका वर्नन करना रेकॉर्ड जब क्रियेट करते हैं तो उसको ग्राफी बुलते है तो पॉर्नोग्रफी यानि तुम वैश्या वृत्ती का एक रेकॉर्ड बना रहे हो वो है पॉर्नोग्रफी का अक्षरिक अर्थ तो पुराने समय में पॉर्नोग्रफी नहीं होता था पॉर्नो ही होता था पॉर्निया ही होता था लेकिन उसको जब आब रेकॉर्ड किया ज सकता है या यह मौखिक हो सकता है जैसे कि कोई डायलोग दो व्यक्तियों के बीच में है उसका recording है या कोई narration है कि ऐसे हुआ था वैसे हुआ था या audio clips है तो उस तरह से मौखिक हो सकता है फिर pictures या चित्र के रूप में हो सकता है जैसे कि magazines में है या websites में या फिर video जो visuals बोलते है जिसमें या तो film पूरे-पूरे जैसे movie है उसके जैसा ही होता है या video games में या cartoon या animations में या छोटे-छोटे videos में तो यह अलग-अलग तरह से जब इसके record बनते है और इसको जब दर्शाय जाता है उसको pornography बोलते है लेकिन pornography एक ऐसा record है जिसमें इसको देखने सुनने वाले के मन में लेंगिक या कामुक उत्तेजना बनाने के लिए ही इसको बनाया जाता है यानि वो व्यक्ति जब इसको देखे तो उसके अंदर कामुकता जागनी चाहिए वो sexually arouse हो जाना चाहिए तो यही हेतू से यह record बनाये जाते है जब यह हेतू से किया जाए उस सारे records को pornography कहते हैं अब वैसे तो सारे समाज, सारे देश, सारे संप्रदाए में इसको इतने खुले रूप से माना नहीं जाता है उसको एनेती क्या गंदा है करकर देखा जाता है लेकिन 1960s के दशक के बाद पूरे संसार के pornography के तरफ के नजरिये में एक बदलाव आया 1960s के बाद एक जो hippies और और सब का जो culture आया, Beatles आया, music एकदम open हो गया तो हम जानते हैं कि cultural transformation हुआ तो उस समय में pornography के तरफ की प्रतिक्रिया भी बदलने लगी, लोगों का सोच बदलने लगा 70s और 80s आये तब तक तो pornography mainstream media में आ गया और 90s में जब internet आ गया, उसके बाद उसकी बढ़ोतिया, उसका इजाफा एक अलग level पे हुआ internet पे ये च्छा गया और 2000s और 2010, 2010 के बाद के दशक में जब technology इतना develop हो गया कि आज हर इंसान के हाथ में internet पहुंच चुका है, कैमरा वाले smart phones पहुंच चुके है तो pornography एक ऐसे level पे पहुंच चुका है, कि संसार में शायद कोई ऐसा ही, कोई बहुत शायद होगा जिसने शायद pornography एक बार भी नजर नहीं रखा हो, शायद इसके पास phone नहीं है इसलिए या मौका नहीं है इसलिए लेकिन ये हर जगा पर पहुंच चुका है, इसका penetration या इसका size समझने के लिए मैं समझता हूँ कि 2010 के आकड़े ही हमको इला देंगे, 2020 के आकड़े है नहीं क्योंकि अब pornography इतना फैल चुका है कि आकड़े बनाना मुश्किल हो गया है, तो 2010 के आकड़े बोलते हैं कि अमरीका में pornography का turnover 12 billion US dollar था 12 billion US dollar यानि उस समय के dollar रुपी के हिसाब से 50,000 करोड उस समय के हिसाब से, आज उसका value गिनोगे, तो उससे दुगना है तो इतना खाली अमरीका में खाली pornography को लेकर एक साल में business होता है, एक लाग करोड का और सारे संसार में देखे तो उससे आठ गुना जादा हो रहा है, उस समय में दस साल पहले 4,00,00,00 करोड रुपे का सौदा होता था pornography का, तो ये बड़ा पैसो का वाला मामला है, it is a big business, एक बहुत बड़ा commerce platform है, तो इसके लिए इसको नजरंदाज नहीं किया जा सकता है, ह हम कई बार pornography को free availability में देखते हैं, लेकिन इसके पीछे व्यवसाय होता है, धंदा होता है, इसमें पैसा शामिल है, और आजकल तो pornography एक बहुती अलग track पे जा रहा है, जहांपर मांगे हो रही है, रेप की मांगे हो रही है, कि भी रेप के वीडियो दिखाईए, या छोटे एक अलग angle ही pornography पकड़ रहा है, आम तोर से pornography दो तरह के होते हैं, उसको दो category में देखे जाते हैं, एक तो hardcore, दूसरा softcore, hardcore यानि जब सब कुछ खुलम खुला दिखाया जाता है, बिना कोई भी तरह के limit के, हिचक के, उसको hardcore बोलते हैं, और जब उसमें थोड़ा सी large तो नही खाये बगएर थुड़ा चुपा चुपा कर जब उसको दिखाते हैं, तो उसको softcore बोलते हैं, और ये दोनों तरह के pornography की मांगे, पुरे संसार में बहुत जाता है, वैसे कहते हैं कि Netflix, Twitter और Amazon, ये तीनों को मिला दो, तो कितना काम होता है, उससे ज़्यादा काम pornography में होता है Amazon, Netflix और Twitter, तो 30% आज internet pornography से बढ़ा हुआ है, तो ये है pornography और इस विश्य को हम जरा भी नजर अन्दाज नहीं कर सकते हैं, हमें इसके उपर बात करना चाहिए My God, इतना सारा तो मैंने pornography के बारे में कभी सुना नहीं, ये तो सिर्फ मैं सोता हूँ, आपने सिर्फ introduction दिया pornography का, और मैं दर्शकों से ये निविदन करूँगा कि ये जैसे सर बता रहे थे, ये topic बहुत गंबीर है, ये हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, इस topic के गहराई मे और उसके गंबीरता को सही रिती से समझना, तो अब जरूर इस topic पे बने रहें, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बाते आने वाली हैं, जिन से हमें बहुत सारा सीखने को मिलेगा, और हम बहुत सारे ऐसी जगयों से बच पाएंगे, जहां पे हम गिर सकते हैं, तो सर जिस तरह से आपने इसका पूरा विवरन किया, तो मैं जानना चाहता हूँ कि किन माध्यमों से इस पॉर्नोग्राफी से हम एक्सपोज हो सकते हैं, यानि हम उससे मुढभेर हो सकता है हमारा पॉर्नोग्राफी से, अब जैसे मैंने कहा कि स्मार्टफोन के आ जाने की वज़े से इंटर साल की उमर में एवरेज होता है, मैं तो समझता हूँ उससे छोटे उमर में होता होगा, और इस लोगडाउन के बाद तो जब फोन हब हर हाथ में पहुँच गया, बच्चे के हाथ में फोन है, तो उतनी छोटी उमर में भी पॉर्नोग्रफी को एक्सपोस होने के जो चांस स्पैलिंग टाइब कर दिया, अब ये जो पॉन के कमपनीज है, वो भी जान बुचकर देखते हैं कि बच्चे क्या टाइब करते हैं, उसमें स्पैलिंग मिस्टेक कहा हो सकता है, उस हिसाप से वो लोग कंटेंट क्रिएट करते, तो गलत स्पैलिंग की वजए से कोई जाता है और फिर वो उसके अंदर चले जाते हैं और कई बार इमेल के द्वारा आता है तो अलग अलग तरह से बच्चे जो है इसके सामने आ जाते हैं और क्योंकि अब मैंने कहा कि फोन सब क्या हाथ में हैं तो हमारे बच्चे शायद देख भी चुके होंगे इसको एक्सपो पहले के और आज के मूवीज में देख लो बीस साल पहले की तो बात छोड़ी दो पर अभी जो मूवीज में जो ओपननस के साथ फ़र एक्जामपल के किसिंग का सीन दिखा रहे हैं या एक पती-पतनी के बीच के संबन में जो हो रहा है उसको ओपन ली हालाकि कुछ चीज पर जो वैपसी आ रहे हैं उसमें जो दृश्य किसी भी बच्चे के सामने भी आ सकता है वहां पर भी एक्सपोशर हो रहा है हमारे फिल्मों के अंदर जो आइटम सॉंग से जो अभी आज कल एक फिल्म निखाला और उसमें आइटम सॉंग नहीं है तो फिर ओपिचर पिच होते हैं या जो डैन्स के मूज होते हैं इसी तरह से होता है कि किसी को ज़रा और जो इमेजरी दिखाथा के अब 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 ले लो नियूस्पेपर में हो या टीवी पे हो जो एड़िटाइजमेंस है वो भी उसी तरह कोगे अच्छा ये सबसे भी खतरनाक है जब पॉनोग्रफी बहुत ही सौफ्ट तरीके से नहीं बहुत ही चुप चुप कर हमारे बच्चों के कार्टून उसके अंदर प्रवेश क उसके केरेक्टर्स को आप देखोगे तो उनका चितरी करन उनका शेप उनका ड्रेसिंग सब देखके ऐसा ही लगे कि बस अब एक और कुछ कर दिया तो यह पॉनोग्रफी हो जाएगा यानि उसके कगार तक लाकर रख दिया है तो मैंने कहा मूवीज वेब सीरीज हमारे ग जैसे कि इनसान सेक्स के लिए जी रहा है यानि इनसान के जीवन का सबसे बड़ा जो टॉपिक है वो सेक्स है उस तरह से पुरे कम्यूनिकेशन को हैंडल किया जा रहा है तो एक तो मेंस्ट्रीम की वज़़ए से भी वो एक्सपोज हो रहा है तीसरा कई बार जो है होगा बच्चे गलती से ब्राउसिंग हिस्ट्री में चले गए और क्लिक कर दिया और साइट खुल गया कई बार कोई मैगेजिन्स कुछ माता पिताए चुपा के रखती है अब उसकी जिम्मेदारी पूरे इस माता पिता की है लेकिन बच्चे कई बार इस तरह से भी एक्स सारे बच्चे ऑनलाइन जब अलग-अलग प्लैटफॉर्म पर जाते तो कहीं न कहीं हो सकता है कि वो किसी ने किसी के साथ चैटिंग शुरू कर दे तो कुछ वेबसाइट में जब अगर रीडिंग का भी वेबसाइट है जहां पर वो कुछ पढ़ रहे है तो वहां पर भी उनके दोस्ती बन जाती है किसी के साथ और चैटिंग करना शुरू करते हैं अब ध्यान रखने की ज़रूत है कि सेक्शुल प्रिडेटर्स नाम का एक वर्ग का डेफिनेशन अभी दिया गया है सेक्शुल प्रिडेटर्स जो ऑनलाइन बैठे रहते चैट करने के लिए और जब बच्चे या जवान या कोई भी चैटिंग करता है तो वो सामने वाला व्यक्ति जो प्रिडेटर है शिकार है शिकारी है वो इस तरह से सवाल पूछता है कि उसको जानकारी मिल जाती है कि ये व्यक्ति कितने उमर का है कहां बैठा है और इसकी जरुरते क्या है ये क्य धोन रहा है उसका weakness क्या है तो इतने indirect सवाल को पूछ पूछ कर यह सब information लेकर धीरे धीरे से अगर उसको पता चल जाए कि सामने वाला वेक्ति vulnerable है इसका कमजोर है हाँ कमजोर है और इसको expose या इसको miss use किया जा सकता है तो फिर दीरे दीरे उतेजना देने वाले link वीडियो यह सब भेज भेज कर बच्चों को कई बार या जवानों को कई बार इस दिशा में धकेलते हैं अब मैंने कहा कि average age शायद 11 साल का होगा जब बच्चे इसमें expose हो जाते लेकिन सच में तो यह तो क्योंकि डेटा कौन बताएगा कि मैंने 11 में देखा या मैंने 10 में देखा तो अंदाजा अनोफीशली ऐसा है कि आँट से नीचे होगा average age जब बच्चे पोनोगरफी को expose हो कुछ बात होता नहीं तो वो समझ नहीं पाते कि यह हो क्या रहा है तो उस inquisitiveness की वज़े से वो वापिस उसको देखना चाते कि यह हो क्या रहा है और कई बार जब बच्चे या जो teenagers है या जो adolescence 14-15 साल के होते वो जब यह देख लेते हैं तो उनको यह भी prayer ना मिलती है कि हम थोड़ा सा इसको try करके देख ले इसका experimenting करे तो कई बार बच्चे उस तरह से भी इसके अंदर शामिल हो सकते हैं जो कई बार परिवार के अंदर अंदर ही बड़े जो बच्चे हैं चोटे बच्चों के साथ इस तरह की प्रवरूती में शामिल हो सकते हैं तो इसको online पढ़ाई कर रहे लेकिन ये सब पीछे के windows में चल रहा होगा और इनको अंदेशा भी नहीं होगा कि ऐसा सब हो रहा है और वही नहीं वो चीज़े अब प्रायोगी की जा रही है घर में उसका भी ये लोग कभी बोलेंगे नहीं बच्चे कभी भी माँ बापको बोलेंग पर sex के बारे में होने की संभावना है कई बार ये लोग शर्म में आ जाते कई बार anxiety में आ जातेक है कई बार वो लोग एसा सोचने लगते है कि sex तुम्हारे ताकत को दिखाने का एक तरीका है चो खास करके छोटे बच्चे जब देखते हैं कि sex का act हो रहा है और इसमें और के उपर हम कब्जा जमा सकते हैं उसको हम नीचा कर सकते हैं या उसको हम कंट्रोल में रख सकते हैं तो बच्चे हैं ना इनको यह सब बात हैं मालूब नहीं तो कई बार एक गलत impression sex के बारे में उनकी दिमार में आ सकता है और वही नहीं इतने चोटे IU में exposed होकर यही बच्चे बड़े बनकर अपने सामने के gender के साथ के रिष्टों में failure है करकर लगबग सारे statistics और सर्वे बताते हैं तो बच्चे इसको देखते हैं उसके हुगड हो जाते हैं जैसे कि उनको चंगूल में उसके फस जाते हैं और वो बार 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 यह देखते रहे तो और इसके साथ उसकी consequences भी घर में हो सकते हैं तो एक बहुत ही कम IU में इसका exposure हो जाता है और अगर आप mature नहीं हो तो इसका बहुत ही खराब consequence हो सकता है मैं आशा करता हूँ कि आप इस विशय की गंबीरता को महसूस कर रहे होंगे समझ रहे होंगे कि यह विशय कितना गंबीर है और इसका exposure जैसे हमने सुना कि किस तरह से और किस IU में इसका exposure यानि हम उसके शिकार बन सकते हैं किन-किन माध्यम से किस-किस तरीके से हम बन सकते हैं तो अगर आप जुड़े रहें अगर कोई सवाल आपके मन में आते हैं तो आप जरूर लिख लें यहां आप हमें personally email कर सकते हैं हम और इस विशय के बारे में अगर आपको जान करें चाहिए तो हम आपसे email पे आपसे बात करेंगे सर मेरा अगला सवाल है कि जितनी भी हमने जगह पर यह pornography के बारे में exposure देखा है वो generally छुपा हुआ होता है कोई भी लोग ऐसे जैसे बाहर रोड पे बैठके देख रहा है और चाल जरनों को बुला रहा है ऐसा कभी नहीं होता सब इसको छुपा के रखते है तो उसके पीछे का कारण क्या है क्या यह illegal है अब उसमें भी एक फरक आ रहा है जो छुप छुप के देख रहे थे अब धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा open में देखने लगे है कभी कभी जुंड में बैठकर देखते हैं तो यह सब अब होने लगा है लेकिन चुपाने की पीछे का एक कारण यह है कि आम तोर से pornography की विशे में समझा गया है कि यह गैर कानूनी है illegal है तो इसके इस बात में कोई गलती नहीं है गैर कानूनी है लेकिन अगर आप personal space में आप व्यक्तिकत अपके कमरे में बैठकर आपके privacy में आप pornography देख रहे हो तो वो गैर कानूनी नहीं है और अगर आप उसको समझ लो कोई pornography का content आप laptop पे आपके phone पे smartphone पे लेकर store करते हो वो भी गैर कानूनी नहीं है लेकिन जैसे ही आप private space से निकल कर आपके निजी मामले को आप जैसे ही public में लेके आते तब नियम बदल जाता है तो भारत का कानून ये कहता है कि इस तरह के कोई भी pornography material का distribution उसका वितरन या उसका sale उसको अगर आप बेचते या उसको आप कहीं पे display करते पब्लिक में उसका publish करते कोई platform पे जाके आप उसको publish करते या किसी को भेजते आप उसको किसी को personal message में फोन पे भेजते या किसी को आप email में भेजते तो इसको किसी भी तरह से आपके उस व्यक्तिकत दाइरे से बार भेजना वो गैर कानूनी है और हो सकता है कि सामने वाला व्यक्ति अब उसम भी चाहे आपने अगर कोई ऐसा material वो कहानी भी हो सकता है जरूरी नहीं कि पिच्चर है या वीडियो है खाली symbol भी होगा जिसमें लेंगिक एक communication या sexual communication किया जा रहा है तो उसको सबूत के रूप में लेकर आपके खिलाफ उसका इस्तमाल किया जा सकता है और वो गैर कानून है आपके device से आपने और किसी को भेज दिया या और कहीं भी publish कर दिया public domain में या कहीं private किसी के phone पे वो गैर कानूनी हो गया और खास तोर से अगर बच्चे शामिल हो 18 साल से कमायू के बच्चे आपके phone पर उसका material भी अगर मिल जाए तो भी उसकी सजा बहुत बड़ी है तो उस तरह से ये गहर कानूनी है अभी लेकिन कुछ सालों में अभी चौदा में जब आया मुनरेदरमोदी सरका तो उसमें उन्होंने काफी सारे website पे बैन लगा दिये हजारों की तादाक में बड़े-बड़े website पे इन्होंने बैन लगा दिये और इन्होंने सारे internet service providers airtel हो geo हो या BSNL हो सारे providers को बोल दिया कि ये हजार से ज़्यादा जितने भी website है उनको बैन कर देना है और उसके पीछे का उनका logic ये है वो ऐसा कह रहे है कि ये सारे website हमारे भारतिय समाज को ब्रस्ट कर रहा है और हमारे समाज में उसकी गिरती हुई नहतिकता की पीछे का एक ब बैन करने से इसका हल निकलेगा नहीं क्योंकि ये content provide करने वाले website है वो भी शाने है तो वो mirror website बनाते है राइट दूसरे जगह पे वही content publish करते है तो ये लोग बैन कितना करेंगे कितने website बैन करेंगे वो सामने दूसरे 10 website खड़े कर देते तो एक तो उस तरह से भी इसको र करकर अपने IP address को छुपा कर वो access कर सकता है तो पकड़ो आप पकड़ना है तो तो उस तरह से लोग इस तरह से इसका access कर लेते और government अगर ऐसा कोई बैन लगाता है तो उससे कुछ ये रुखता नहीं है तो ये गैर कानूनी है लेकिन public domain में आने पर और इसलिए public space में इसको इसटमाल करना बहुत ज़्जादा करना है अगर इसको प्राइवीटली इस्तिमाल करें तो चलता है लेकिन जैसे पबलिक में आता ये गेर कानूनी बन जाता है तो मेरा इक इसके ऊपर एक सवाल है क्यों ऐसा public में आने से गेर कानूनी बन जाता है तो फिर क्यों इसकी क्या कोई बड़ी घंबीरता है इस पॉर्नोग्राफी से रिलेटेड की पॉब्लिक में आने से इतना असर उसका बढ़ जाता है। कुछ भी करें वो हमारी आजादी है तो गवर्मेंट इसलिए विक्तिगत स्पेश में इंटर्वीन नहीं करता है। कि इससे समाज पर लोगों पर असर होता है वो अपने अपने वैलिड है मैं ऐसा समझता हूँ। तो पॉर्नोग्राफी एक बहुत बड़ा समस्या हमारे सामने है और इसको नजर अंदाज हमें नहीं करना चाहिए। क्योंकि इसका असर लोगों के स्वभाव पर पड़ता है, लोगों के सोच पर पड़ता है, समाजी गरिष्टों पर पड़ता है और समाज पर पड़ता है। तो हमारे सक्सेस पे, हमारे इफेक्टिवनेस पे, हमारे रिजल्ट्स पे हर जगा पर इसका असर होता है। सरकार इस बात को लेकर चिंतित है, इसलिए ऐसे कदम उठा रहा है। एक एडिक्शन बन जाते है, वियसन बन जाते है, एक लत लग जाती है। उसी तरह पॉनोग्रफी भी एक एडिक्शन बन जाता है। अब एडिक्शन के रूट में आप जाओगे तो एडिक्शन कैसे होता है फर एक्जामपल आपने शराब पिया तो शराब पीने की वज़े से उसके अंदर के जो तत्व है वो आपके शरीर के अंदर हॉर्मोन्स रिलीज करते हैं डोपोमाइन नाम का हॉर्मोन है ऑक्सीटोस होता है आप सिगरेट पियोगे डोपामाइन रिलीज होता है आप ड्रग्स लोगे तो डोपामाइन रिलीज होता है तो हर बार शरीर जब इस तरह के ट्रिगर्स को जब पाता है और डोपामाइन रिलीज करता है तो इनसान को अच्छा लगता है लेकिन जब आप फर फिर मैं डोपामाइन रिलीस करूँगा यह आम तोर पर आप जो दूसरे क्रिया कारी करते हो उसके अंदर वो डोपामाइन रोक के रखेगा वो शराब की रा देखेगा क्योंकि अब उसके लिए आसान है ट्रिगर है तो वो शराब का अंदर जो भी अलकोहल है वो जब उसके शरीर डिटेक्ट करता है तब डोपामाइन रिलीस करता है जब ऐसा हो जाता है कि शराब के बीना मज़ा नहीं आ रहा है वो स्टेज पर जब एक इनसान पहुचता है उसको एडिक्शन बोलते है अब यही चीज पॉर्नोगरफी के साथ होता है पॉर्नोगरफी जब इनसान देखने लगता है तो उसके अंदर डोपामाइन रिलीस होता है और फिर एक वो ऐसे स्टेज में पहुच जाता है कि जब तक वो पॉर्नोगरफी ना देखे तब तक उसको खुशी नहीं मिलती उसको ऐसे लगता है लाइफ में मज़ा नहीं आ रहा है सब कुछ थोड़ा बोरिंग जा रहा है तो फिर वो और फोन में क्लिक करो और पॉर्नोगरफी सामने शराब के लिए तो तुमको खर्चा करना पड़ता है दूर जाना पड़ता है बाहर जाना पड़ता है छुपा के रात को करना पड़ता है ड्रक्स के लिए भी आप ऐसा नहीं कर सकते स्मोकिंग भी चुप चुप के करना पड़ता है पॉर्नोगरफी तो आप कहीं भी बैटो बातरूम में बैटे लगा दिया बटन दो दबा दिया और शुरू हो गया तो ये इतनी जल्दी से जब मिल जाता है तो इसकी लट उसको जल्दी से लग जाती है और धेरे धेरे करकर इसके बगेर अब उसका जलता नहीं है ऐसा हो जाता है अब आप बोलोगे कि ठीक है स्मोकिंग शराब के जैसा ही एक एडिक्शन है ना ये पर स्मोकिंग जब एक इनसान करता है तो उस स्मोकिंग के साथ जुड़ा हुआ जो एक टॉक्सिन है निकोटिन जो शरीर में जाता है अगर आपको उस नशे से छुटकारा चाहिए तो आपके बलड के अंदर जो निकोटिन है उसको निकाल दे उसको डी टॉक्सिफाई कर दे तो आप उसके लट से निकल सकते हो ये आपके अंदर जो जहर है उसको निकाला जा सकता है शराब है तो भी आपके शरीर में जो जहर देर्व्रे उसको निकाला जा सकता है, । ड्रॉक्स है, तो भी ऐसा हो सकता है. लेकिन अगर Die पोनोग्राफी की लत-इलत जाए, तो आपके अंदर कुण सा जहर गोसा? आपके खुन के अंदर पोनोग्राफी ऐसा कोई चाप नहीं छोड़ता, कोई जहर नहीं छोड़ता जिससे आपके अंदर से जहर निकालकर आपको शुद्द किया जाए क्योंकि पॉनोग्रफी आपके ब्लड में नहीं जाता आपके दिमाग में जाता है यह मेमरीज बनकर आपके अंदर स्टोर हो जाता है अब उसको निकालना बहुत मुश्किल है यानि पॉनोग्रफी से डी टॉक्सिफाई नहीं किया जा सकता स्मोकिंग और अल्कोहॉल और यह सब से इंसान को हम ट्रीटमेंट करके रीहाबिलिटेशन सेंटर में भेजके आप लिए मनोवग्यानिक कहते है कि आज संसार में जितने भी लत या व्यसन है उसमें सबसे खतरनाक सबसे डेंजरस इंसान जिससे छुटकारा नहीं पा सकता है वो एडिक्शन है पॉनोग्रफी एडिक्शन तो यह अपने आप में हमारे लिए एक बहुत बड़ा समस्या है औ क्योंकि उसको पता है कि अगर इस तरह से रहा तो एक बड़ा पॉपुलेशन हमारा इसके एडिक्शन में आ जाएगा और फिर इसके असर में हम सब फस जाएंगे हम लार्जेस्ट ग्रोइंग एकनोमी है हम संसार में आगे बढ़ना चाहते और हमारे लोग अगर पॉनोग स्टेज होता है जी ऐसा नहीं कि आपको लट लग गया पहले इनिशियल एक्सपोजर है कि आपने देखा और आप इंट्रेस्टेड होगे लेकिन फिर एडिक्शन हुआ कि अब इसकी बीना चलेगा नहीं लेकिन फिर एक ऐसा स्टेज आता है जिसको एसकलेशन बोलते हैं अब एसकलेशन में क्या होता है कि आप दस मिनिट देखोगे तो आपका जी नहीं भरेगा अब आपको आदा गंटा देखना पड़ेगा फिर आप आदा गंटा देखकर जी नहीं भरता है आपका फिर आप एक गंटा देखते हैं इसे धीरे धीरे करकर ऐसे लोग हैं जो प कि भी क्या करते हैं? जल्दी से excitement लाने के लिए, अलग अलग तरह का porn देखते है पौर्नोग्रफी के अंदर भी category से, कि स्त्री और पूरुष के बीच है, पिर अनेक स्त्री और एक पूरुष के बीच है, अनेक पूरुष और बहुत सारे पुरुषों के बीच है। अइसे आप देखने जाव तो कैटगरी सी इतने सारे है। कि लोग फिर अलग अलग कैटगरी के द्वारा एकसाइट होना चाहते अरोसल वो इसको एसकालेशन बोलते। अब escalation जब एक हद के बाद फिर desensitize हो जाता है इंसान कि अब यह सब देखकर भी उसको नहीं हो रहा है उत्तेजन नहीं हो रहा है तो उसको अब वो फिर कुछ ऐसी चीज़े करने लगता है देखने लगता है जो साधारन रूप से वो अपने जीवन में नहीं करता उसमें मैंने जैसे का जानवरों के साथ या बच्चों के साथ या अलग अलग तरह के वियर्ड या बहुत ही घटिया किसम के पोर्नोग्राफी की तरह वो बढ़ने लगता है अब ये स्टेज पे जब वो पहुँच गया एडिक्शन में फिर अब अगला सिर्फ मौके की राह देख रहा है जब वास्तविक जीवन में उसके सामने ऐसा कोई मौका आ जाएगा जहां पर उसने आज तक जो कुछ भी देखा है उसको प्रायोगिक कर सकता है आप समझ लो घर पे वो बैठा है और घर पे कोई ऐसा है बेहन है कजिन है नेबर है या कोई बच्चा आ गया जिसको जिसके कमजोरी का इस्तमाल करकर वो एक्स्पिरिमेंट कर सकता है तो वो कर किया या 14 साल के लड़के ने 78 साल के दादी मा का रेप किया यह सब कैसे होता है जब आप पॉनोग्रफी के एडिक्शन के अंदर एसकलेशन और डी सेंसिटाइजेशन स्टेज को क्रॉस कर लेते हो समवेदन शिलता आप खो लेते हो फिर आप ऐसा कोई क्रिया करते हो तो यह अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है और इसलिए सरकार इसको बहुत सीरियसली ले रहा है और इसलिए यह सब वेबसाइट को बैंड कर रहा है हम सरकार को हम ऐसा समझते है कि यार इनको कोई काम दंदा नहीं हमारा मज़ा खतम कर रहे है लेकिन वो लंबा सोच रहे कि इसे समाज के उपर लोगे के उपर क्या असर हो सकता है मैंने कहा मैं दो विशे खास जो है वो बताऊंगा एक तो यह है दूसरा है कि मैंने अभी 2010 के आँक्रे आपको बताए पॉनोग्रफी का जो इंटरनेशनल रेविन्यू है चार लाग करोर दस साल पहले वो आँक्र पॉनोग्रफी देखने वाले और पब्लिश करने वाले कंटेंट बढ़ गए है देखने वाले लोग बढ़ गए है उसके बावजूत पॉनोग्रफी का रेवेन्यू जो है आमदनी जो है वो कम होता जा रहा है तो वो एक चिंता का विशे आप बोलोगे आपको क्यों चिं है ना क्यों नहीं हो रहा है तो उसके पीछा कारण यह है यह आमदनी इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि फ्री में पॉनोग्रफी देने वाले लोग बढ़ गए है पहले पॉनोग्रफी का एक इंडस्ट्री हुआ करता जैसे हमारा हॉलिवूड है बॉलिवूड है मॉलिवू क्रियेट होता था पर अब सबके हाथ में स्मार्टफोन है और सबके पास जीओ का कनेक्शन है तो धड़ा धड़ा कंटेंट बनाओ अपलोड गरो और फ्री में दो क्यों क्यों कि आज जवान कैसा हो गया है कि अगर लोग मुझे देख ले ना नंगा तो क्या हो गया पर द फोनोगराफिक कंटेंट देने वालों की तादाख बढ़ गई है इसके लिए आमदनी कम हो गयी यह बला चिंता का विशय है हो सकता है कि हमारे घर के बंद कमरों के अंदर से हमारे बच्चे इसको अपलोड कर ले तो यह लिए यह एक गंबीर समस्या है इसको हम कार्पेट के नीचे दबा कर इसके बारे में बात ना करकर श्ष ये टॉपिक हम नहीं बात करते हैं ऐसा करकर हम उस ऑस्ट्रिच नाम का जो पक्षी है ना जो मिट्टी में सर डालके छूप जाता है उसको ऐसा लगता है कि ऐसे करने से तुफान चला जाएगा उसको कुछ नुक्सान न बिल्ली जो है अगर दूद पी रहा होता है और उसको ऐसा लगता है कि कोई देख रहा है तो आख बंद कर लेता और दूद पीता है उसको ऐसा लगता है कि उसके आख बंद करने से कोई उसको डिस्टरब नहीं करेगा तो इस तरह का एक प्रतिक्रिया है हमारा जब हमारे स यह सब हम देखते हैं और हमारी आखे बंद कर लेते हैं. जी. So we have to take this matter seriously and talk about it. Amazing, amazing. मेरे पास शब नहीं है, sir. इसके बारे में मैं आपको वानन करके दे सकूँ कि इतना गहराई में और इतना गंबीर टॉपिक, क्योंकि आज तक मुझे लगता है कि हमने भी कभी इस टॉपिक को इतना गंबीर ता से और इसके असरों को इतने गहराई से न सुना होगा, न समझा होगा, न उसके बारे में कभी चिंता किया होगा. तो जिस तरह से आज हमने इतनी सारी बातों के बारे में सीखा, इस ते बारे बातों के बारे में हमने समझा तो मैं आशा करता हूँ कि हम सब अभी इस पॉर्नोग्राफी के प्रती बहुत ही गंबीर हो जाएं और सतर्क हो जाएं क्योंकि सतर्कता से ही सावधानी आएगी और सावधानी से हम हमारे परिवार का, परिवार से हमारे समाज का और समाज से हमारे भेश का सुरक्षा करने पाएंगे सर, आपने जिस صरब से ये pornography as an addiction से connected करके बताया अपने जिस सरद बता है कि यह एडिक्षन से भी बहुत ही गंबीर है पॉर्नोग्राफी के एडिक्षन से भागा अना बहुत ही मुश्किल है तो क्या यह सरे एक एडिक्षन तक ही सीमित है या उसके और भी कोई शारिरिक असर हम देखने पाते हैं हर addiction हमारे जीवन के हर शेत्र के उपर असर करता है ऐसा नहीं है कि खाली आप smoking करते हो तो ऐसा नहीं है कि किवल आपके शरीर पर एफेक्ट करता है आप एक लंबे समय में जब उसको देखोगे तो आपके पारिवरिक जीवन पर भी उसका असर होता है आपके आर्थिक परिस् कारीर भी असर का सामना करता है अब शारीरिक जो असर होते हैं उसमें से कुछ मैं आपके सामने बताऊंगा सबसे पहला कि पॉनोग्रफी जो व्यक्ति बार बार देखता है वो कई बार रात के समयों में देखता है और क्योंकि शुरुआत में भले थोड़े समय के लिए द देखना पड़ता है तब जाकर उसको ऐसा लगता है कि मैं एक सैटिस्वाइब हुआ हूँ मानसिक रूप से और शारीर रूप से इसलिए कई बार पॉनोग्रफी के व्यसन में जो लोग है वो ठीक से नींद नहीं ले पाते तो स्लीप डिप्राइवेशन होता है जिसके सा शारीर में आ सकती है वो आती है फिर मैं आगे बताओंगा लेकिन अभी मैं उसका वर्नन करते हुए जा रहा हूं कि पॉर्नोग्रफी के साथ हस्त मैथोन जुड़ा हुआ है मास्टरबेशन जुड़ा हुआ है आप स्वयम भोग कर रहे हूं तो उसके वज़े से भी हम शा हामिल होता है तो शारीरिक रूप से भी वो एक्जॉस्ट हो जाता है और ये एक्जॉस्टिन की वज़े से अगले दिन सुबह एक तो नींद पुरा नहीं हुआ रूपर से शरीर जरूरत से ज्यादा ठक चुका है अपने लिमिट से ज्यादा वो पर्फॉर्म कर चुका है तो अगले दिन फटीग में चला जाता है हैंगोवर जो बोलते जो शराब पीकर अगले दिन जब इनसान उठता है तो हैंगोवर जो फील करता है कुछ ऐसा ही फटीग उसको फील करता है और ये सब की वज़ा से बेठे बेठे ये देखते रहने से अलग-अलग पोजिशन का अपने स्वास्ते का अपने स्वच्छता का भी वो ध्यान कई बार रखता नहीं क्योंकि उसको रूचे यह है कि कैसे भी करकर और ज्यादा वीडियो में देखो तो एक तो इस तरह से असर हुआ दूसरा जो स्टडीज या स्टैटिस्टिक्स यह बोलता है कि बहुत सारे ज स्ट्री के साथ संभोग या सेक्स में शामिल होना चाहता है तो उसका इरेक्शन वह एक्सपीरेंस नहीं कर पाता जिसके वजह से वह एक सेक्शुल रिलेशन में इंडल्ज नहीं हो पाता तो जब आपने पॉनोग्रफी देख देखकर आपने अपने दिमाग को इस तरह से ट्रेन कर दिया है कि वो देखने पर ही आपको इरेक्शन होता है तो जब आप वास्तविक एक व्यक्ति के सामने खड़े हो जाते हो तो उसको देखकर आपको इरेक्शन नहीं होता और आप उसको देखकर उत्यजित होते नहीं क्योंकि आपने इतना सब कुछ देख लिया ह और इस इस रूप में देख लिया है तो वास्तविक एक व्यक्ति को सामने देखकर आप शायद परफॉर्म नहीं कर पाते हैं तो इरेक्टाइल डिसफंक्शन एक इसका नेगेटिव वह है दूसरा है कि जैसे मैंने का हैंगोवर है हैंगोवर के साथ साथ फिर क्या होता है कि कई बार क्लासिस बंक कर लेता है तो एक तरह से गिल्ट में आ जाता है कि यार मैं सबसे पीछे रह गया तो उस तरह से भी एक डिप्रेशन की तरफ धकेला जाता है और वहीं नहीं स्टडीज ये कह रहे हैं साइंटिफिक स्टडीज ये कह रहे हैं कि पॉर्नोग्रफी बह पॉर्णोग्रफी देखने से इस तरह का असर कैसे हो सकता है अब आपको समझना चाहिए कि हमारा ब्रेन कैसे वर्क करता है कि हमारे सामने कोई प्रॉब्लम है तो हम उसमें महनत करते हैं क्योंकि उस प्रॉब्लम को सॉल करके हमको उसका एक रिवार्ड मिलता है तो हम उसके पीछ लग जाएंगे दिमाग लगाएंगे शॉल करेंगे छुशी हम प्राप्त करेंगे पॉनोग्रफी में होता है पॉनोग्रफी में रिवार्ड पहले आजाता है एफर्ड बाद में होता है जो खुशी मिलनी है जो नैन सुख जो मिल जाता है और उसके साथ फिर आप उसमें एफ़र्ट लगाना है तो लगाओगे कई लोग एफ़र्ट कुछ करते भी नहीं तो कई बार आपके सामने कोई भी इश्यू है आपका प्रॉब्लम है कि आप बोर हो बटन दब आओ रिवर का आदी हो जाता है इनसान तो जब बार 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 उसका ब्रेन एफ़र्ट के बगार रिवर्ट देखने लगता है तो जब वास्तविक जीवन में उसको जाकर एफ़र्ट करना पड़ता है तब वो बोलता है मैं क्यों एफ़र्ट करू तो धीरे-धीरे करकर उसका दि पोजिशन्स में जाना चाहते मैनेजर या डिसिशन मेकिंग पोजिशन पर जाना चाहते तो फिर वो ब्रेन आपका उस तरह से इस्तमाल होना चाहिए पोर्नोग्रफी आपके उस ख्षमता को खतम करता है और इसलिए भी शारीरिक रूप से ही मैं जाओंगा कि हमको असर करता इसके अलावा सेक्शुली ट्रांस्मिटेड डिसीज होने के चांसे से जो अगर एक व्यक्ती एसकलेशन के बाद डिसेंसिटाइस करकर वो एक्ट आउट करता है और उसमें भी अगर उसने अलग अलग लोगों के साथ एक्सपिरिमेंट किया वो ध्यान रखे तो भी फॉर कई सारे लोग उसमें सेक्शुली ट्रांस्मिटेड डिसीज जैसे की हेरपीस, साइफिलीस, गौनोरिया या एड्स इसके शिकार बन जाते हैं ध्यान रखने के बावज़ूद तो ये एक शारिरी का सर पॉनोग्रफी के कॉन्सिक्वेंस में लोगों के जीवन में हो सकता ह और जैसे मैंने कहा कि क्योंकि आप आपके पढ़ाई को आपके केरियर को बैक स्टेज में रखकर पॉनोग्रफी में इंडल्ज करते हो तो उसके वज़े से आपके ओवरॉल वेल बिंग आपके खुश हाली पे भी उसका असर होता है और कई बार जब एसकेलेशन के एक महीना और फिर दीरे दीरे उसको लट लग जाती है तो आर्थिक रूप से वह मार खाता है और वहीं नहीं उसका केरियर में ग्रोथ ना होने के वज़े से भी लंबे टाइम में उस पर असर होता है तो बहुतिक या शारिरिक असर इसका बड़ा है मैं आशा करता हूं कि अगर हम ऐसा सोच रहे थे कि स्रिफ यह देखना ही तो होता है इसमें क्या नुकसान होता है थोड़े समय के लिए देख भी लिया तो तो लेकिन आज हमने सीखा कि इसका असर अभी शायद हमें नहीं दिख रहा हो लेकिन लंबे समय में वह बहुत ही यह ऐसा असर छोड़ सकता है जिससे हम हमेशा हमारे जीवन में एक पच्छतावे के साथ हमें रहना पड़े तो आप जरूर इस बात को गंबीरता से लें और जदि अगर आपके अरोस-पडोस में आपके परिवार में आपके इर्दि-इर्द कोई ऐसा है यह आप खुद अगर इसके शिकार हो या आप भी इस लट से जूझ रहे हो तो आप एको टीम को लिख सकते हैं एको टीम हमेशा आपके साथ है इस हर एक समस्या से आपको बाहर निकालने के लिए और हम जीयो सरकावी धन्यवाद करना चाहेंगे कि वो इतना गंबीर टॉपिक हमारे बीच में लेके हैं लेकिन आपको एक और बात बता देना चाहूं कि यह विशे यहां खतम नहीं होता हम अगले सब्ता फिर से मिलेंगे इसी विशे को हम आगे कंटीन्यू करेंगे और आप इस विशे को चूकना नहीं क्योंकि आप इसकी गंबीरता को समझ गए हो तिल डैट जाए तुन गुद बढ़ ऑनाव